तो जैसा कि इस सर्कल के अंदर आप देख रहे हैं, यह एक white blood cells यानी कि wbc है और ये आपको एस शेप में दिख रहा है। तो जब भी अगर आपको एस शेप में यह दिखे तो इसको हम बोलते हैं band neutrophil. Band neutrophil क्या होता है? यह एक तरह का neutrophil होता है जो कि white blood cells, और ये इंडिकेट करता है कि आपके जो neutrophil है ये अनसेगमेंटेड न्यूक्लियस है जो कि सी और एस का टाइप ले लेता है। एक्चुअली ये आपका टोटल पेरिफेरल ब्लड जब आप करोगे तो 5 से 10% आपके ल्यूकोसाइड में ये देखेगा। लेकिन ये दिखने का जो कारण होता है वो ये होता है कि आपको किसी तरह का रिएक्शन हुआ है ट्यूमर में, या रिएक्शन मेडिसिन का किसी तरह का कोई रिएक्शन हुआ है, या आप ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, सिगरेट जैसे पी रहे हैं, या अगर कुछ ऐसा ही वल्गरोजिक एक्सरसाइज आप कर रहे हैं जिसकी वजह से जो neutrophil होता है वह आपको unsegmented neutrophil दिखाई देता है, जिसका जो शेप होता है आप सी टाइप में देखोगे या यह एस टाइप में दिखेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ही जल्दी रिस्पॉन्ड करता है उस सेल्स को, और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस या ट्रेवलिंग अगर आप कर रहे हैं या किसी तरह का इन्फेक्शन अगर होता है तो ये इसको डिस्ट्रॉय कर देता है। तो देखिए ये जब भी आपको माइक्रोस्कोपी करोगे इस तरह का अगर सेल्स दिखे तो ये अनसेगमेंटेड या आप उसको band neutrophil बोल सकते हैं। unsegmented neutrophil या band neutrophil हम इसको बोलते हैं।